C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा सात की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय तेरह, घातांक और घात। पृष्ठ दो सौ उनहत्तर। प्रश्नावली तेरह दशमलव एक। एक, निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए। एक, दो के ऊपर घात छः, दो, नौ के ऊपर घात तीन तीन, ग्यारह के ऊपर घात दो, चार, पाँच के ऊपर घात चार। दो, निम्नलिखित को घातांकीय रूप में व्यक्त कीजिए। एक, छह गुणा छह गुणा छह गुणा छह। दो, टी गुणा टी। तीन, बी गुणा बी गुणा बी गुणा बी। चार, पाँच गुणा पाँच गुणा सात गुणा सात गुणा सात। पाँच, दो गुणा दो गुणा एक गुणा एक। छह, एक गुणा एक गुणा एक गुणा सी गुणा सी गुणा सी गुणा सी गुणा डी। तीन, निम्नलिखित संख्याओं में से प्रत्येक को घातांकीय संकेतन में व्यक्त कीजिए। एक, पाँच सौ बारह, दो, तीन सौ तैंतालीस, तीन, सात सौ उनतीस, चार, तीन हजार एक सौ पच्चीस। चार, निम्नलिखित में से प्रत्येक भाग में जहां भी संभव हो बड़ी संख्या को पहचानिए। एक, चार के ऊपर घात तीन या तीन के ऊपर घात चार। दो, पाँच के ऊपर घात तीन या तीन के ऊपर घात पाँच। तीन, दो के ऊपर घात आठ या आठ के ऊपर घात दो। चार, सौ के ऊपर घात दो या दो के ऊपर घात सौ। पाँच, दो के ऊपर घात दस या दस के ऊपर घात दो। पाँच, निम्नलिखित में से प्रत्येक को उनके अभाज्य गुणनखंडों की घातों के गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए। एक, छह सौ अड़तालीस, दो, चार सौ पाँच, तीन, पाँच सौ चालीस, चार, तीन हजार छह सौ। छह, सरल कीजिए। एक, दो गुणा दस के ऊपर घात तीन, दो, सात के ऊपर घात दो गुणा दो के ऊपर घात दो, तीन, दो के ऊपर घात तीन गुणा पाँच, चार, तीन गुणा चार के ऊपर घात चार, पाँच, शून्य गुणा दस के ऊपर घात दो, छः, पाँच के ऊपर घात दो गुणा तीन के ऊपर घात तीन। सात, दो के ऊपर घात चार गुणा तीन के ऊपर घात दो। आठ, तीन के ऊपर घात दो गुणा दस के ऊपर घात चार। सात, सरल कीजिए। एक, माइनस चार के ऊपर घात तीन। दो, माइनस तीन गुणा माइनस दो के ऊपर घात तीन। तीन, माइनस तीन के ऊपर घात दो गुणा माइनस पाँच के ऊपर घात दो। चार, माइनस दो के ऊपर घात तीन गुणा माइनस दस के ऊपर घात तीन। आठ, निम्नलिखित संख्याओं की तुलना कीजिए। एक, दो दशमलव सात गुणा दस के ऊपर घात बारह, एक दशमलव पाँच गुणा दस के ऊपर घात आठ। दो, चार गुणा दस के ऊपर घात चौदह है, तीन गुणा दस के ऊपर घात सत्रह है। तेरह दशमलव तीन घातांकों के नियम। तेरह दशमलव तीन दशमलव एक एक ही आधार वाली घातों का गुणन। एक, आइए दो के ऊपर घात दो गुणा दो के ऊपर घात तीन को परिकलित करें। दो के ऊपर घात दो गुणा दो के ऊपर घात तीन बराबर दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो बराबर दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो बराबर दो के ऊपर घात पाँच बराबर दो के ऊपर घात दो जमा तीन। ध्यान दीजिए कि दो के ऊपर घात दो और दो के ऊपर घात तीन में आधार एक ही यानी समान है तथा घातांकों का योग अर्थात दो और तीन का योग पाँच है। पृष्ठ दो सौ सत्तर। दो, माइनस तीन के ऊपर घात चार गुणा माइनस तीन के ऊपर घात तीन बराबर माइनस तीन गुणा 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 माइनस तीन बराबर माइनस तीन गुणा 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 माइनस तीन बराबर माइनस तीन के ऊपर घात सात बराबर माइनस तीन के ऊपर घात चार जमा तीन। पुनः ध्यान दीजिए कि आधार एक ही है तथा घातांकों का योग चार जमा तीन बराबर सात है।
तीन, ए के ऊपर घात दो गुणा ए के ऊपर घात चार बराबर ए गुणा ए गुणा ए गुणा ए गुणा ए गुणा ए बराबर ए गुणा ए गुणा ए गुणा ए गुणा ए गुणा ए बराबर ए के ऊपर घात छः। टिप्पणी, आधार एक ही है तथा घातांकों का योग दो जमा चार बराबर छह है। इसी प्रकार सत्यापित कीजिए कि चार के ऊपर घात दो गुणा चार के ऊपर घात दो बराबर चार के ऊपर घात दो जमा दो तथा तीन के ऊपर घात दो गुणा तीन के ऊपर घात तीन बराबर तीन के ऊपर घात दो जमा तीन है। क्या आप बॉक्स में उपयुक्त संख्या लिख सकते हैं? माइनस ग्यारह के ऊपर घात दो गुणा माइनस ग्यारह के ऊपर घात छह बराबर ग्यारह के ऊपर घात डैश। बी के ऊपर घात दो गुणा बी के ऊपर घात तीन बराबर बी के ऊपर घात डैश। याद रखिए, आधार एक ही है, बी कोई भी शून्येतर पूर्णांक है। सी के ऊपर घात तीन गुणा सी के ऊपर घात चार बराबर सी के ऊपर घात डैश। सी कोई भी शून्येतर पूर्णांक है। डी के ऊपर घात दस गुणा डी के ऊपर घात बीस बराबर डी के ऊपर घात डैश। यहाँ से हम व्यापक रूप से यह कह सकते हैं कि एक शून्येतर पूर्णांक ए के लिए ए के ऊपर घात m गुणा ए के ऊपर घात n बराबर ए के ऊपर घात m जमा n होता है, जहाँ m और n पूर्ण संख्याएँ हैं। प्रयास कीजिए। सरल करके घातांकीय रूप में लिखिए। एक, दो के ऊपर घात पाँच गुणा दो के ऊपर घात तीन। दो, पी के ऊपर घात तीन गुणा पी के ऊपर घात दो। तीन, चार के ऊपर घात तीन गुणा चार के ऊपर घात दो। चार, ए के ऊपर घात तीन गुणा ए के ऊपर घात दो गुणा ए के ऊपर घात सात। पाँच पाँच के ऊपर घात तीन गुणा पाँच के ऊपर घात सात गुणा पाँच के ऊपर घात बारह है। छह, माइनस चार के ऊपर घात सौ गुणा माइनस चार के ऊपर घात बीस। सावधानी, दो के ऊपर घात तीन गुणा तीन के ऊपर घात दो पर विचार कीजिए। क्या आप घातांकों को जोड़ सकते हैं? नहीं। क्या आप बता सकते हैं क्यों? दो के ऊपर घात तीन का आधार दो है और तीन के ऊपर घात दो का आधार तीन है। आधार एक समान नहीं है।
तेरह दशमलव तीन दशमलव दो, एक ही आधार वाली घातों का विभाजन। आइए तीन के ऊपर घात सात भाग तीन के ऊपर घात चार को सरल करें। तीन के ऊपर घात सात भाग तीन के ऊपर घात चार बराबर तीन के ऊपर घात सात बटा तीन के ऊपर घात चार बराबर तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन बटा तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन बराबर तीन गुणा तीन गुणा तीन बराबर तीन के ऊपर घात तीन बराबर तीन के ऊपर घात सात घटा चार। इस प्रकार तीन के ऊपर घात सात भाग तीन के ऊपर घात चार बराबर तीन के ऊपर घात सात घटा चार है। ध्यान दीजिए कि तीन के ऊपर घात सात और तीन के ऊपर घात चार के आधार एक ही हैं और तीन के ऊपर घात सात भाग तीन के ऊपर घात चार बराबर तीन के ऊपर घात सात घटा चार हो जाता है। इस प्रकार पाँच के ऊपर घात छह भाग पाँच के ऊपर घात दो बराबर पाँच के ऊपर घात छह बटा पाँच के ऊपर घात दो बराबर पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच बटा पाँच गुणा पाँच बराबर पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच बराबर पाँच के ऊपर घात चार बराबर पाँच के ऊपर घात छह घटा दो या पाँच के ऊपर घात छह भाग पाँच के ऊपर घात दो बराबर पाँच के ऊपर घात छह घटा दो है। पृष्ठ दो सौ इकहत्तर। मान लीजिए कि ए कोई शून्येतर पूर्णांक है, तब ए के ऊपर घात चार भाग ए के ऊपर घात दो बराबर ए के ऊपर घात चार बटा ए के ऊपर घात दो बराबर ए गुणा ए गुणा ए गुणा ए बटा ए गुणा ए बराबर ए गुणा ए बराबर ए के ऊपर घात दो बराबर ए के ऊपर घात चार घटा दो या ए के ऊपर घात चार भाग ए के ऊपर घात दो बराबर ए के ऊपर घात चार घटा दो है। क्या अब आप तुरंत उत्तर दे सकते हैं? दस के ऊपर घात आठ भाग दस के ऊपर घात तीन बराबर दस के ऊपर घात आठ घटा तीन बराबर दस के ऊपर घात पाँच। सात के ऊपर घात नौ भाग सात के ऊपर घात छह बराबर सात के ऊपर घात डैश।
ए के ऊपर घात आठ भाग ए के ऊपर घात पाँच बराबर ए के ऊपर घात डैश। शून्येतर पूर्णांक बी और सी के लिए बी के ऊपर घात दस भाग बी के ऊपर घात पाँच बराबर बी के ऊपर घात डैश। सी के ऊपर घात सौ भाग सी के ऊपर घात नब्बे बराबर सी के ऊपर घात डैश। व्यापक रूप में किसी भी शून्येतर पूर्णांक ए के लिए ए के ऊपर घात m भाग ए के ऊपर घात n बराबर ए के ऊपर घात m घटा n होता है, जहां m और n पूर्ण संख्याएं हैं तथा m n से बड़ा है। प्रयास कीजिए, सरल करके घातांकीय रूप में लिखिए। उदाहरण के लिए ग्यारह के ऊपर घात छह भाग ग्यारह के ऊपर घात दो बराबर ग्यारह के ऊपर घात चार। एक, दो के ऊपर घात नौ भाग दो के ऊपर घात तीन। दो, दस के ऊपर घात आठ भाग दस के ऊपर घात चार। तीन, नौ के ऊपर घात ग्यारह भाग नौ के ऊपर घात सात। चार, बीस के ऊपर घात पंद्रह भाग बीस के ऊपर घात तेरह। पाँच, सात के ऊपर घात तेरह भाग सात के ऊपर घात दस। तेरह दशमलव तीन दशमलव तीन। एक घात की घात लेना। निम्नलिखित पर विचार कीजिए। दो के ऊपर घात तीन के ऊपर घात दो और तीन के ऊपर घात दो के ऊपर घात चार को सरल कीजिए। अब दो के ऊपर घात तीन के ऊपर घात दो का अर्थ है दो के ऊपर घात तीन का स्वयं से दो बार गुणा किया गया है। दो के ऊपर घात तीन के ऊपर घात दो बराबर दो के ऊपर घात तीन गुणा दो के ऊपर घात तीन बराबर दो के ऊपर घात तीन जमा तीन। चूंकि a के ऊपर घात m गुणा a के ऊपर घात n बराबर a के ऊपर घात m जमा n है, बराबर दो के ऊपर घात छह बराबर दो के ऊपर घात तीन गुणा दो, अर्थात दो के ऊपर घात तीन के ऊपर घात दो बराबर दो के ऊपर घात तीन गुणा दो।
इसी प्रकार तीन के ऊपर घात दो के ऊपर घात चार बराबर तीन के ऊपर घात दो गुणा तीन के ऊपर घात दो गुणा तीन के ऊपर घात दो गुणा तीन के ऊपर घात दो बराबर तीन के ऊपर घात दो जमा दो जमा दो जमा दो बराबर तीन के ऊपर घात आठ। देखिए कि दो और चार का गुणनफल आठ है, बराबर तीन के ऊपर घात दो गुणा चार। क्या आप बता सकते हैं कि सात के ऊपर घात दो के ऊपर घात दस किसके बराबर है? अतः दो के ऊपर घात तीन के ऊपर घात दो बराबर दो के ऊपर घात तीन गुणा दो बराबर दो के ऊपर घात छह। तीन के ऊपर घात दो के ऊपर घात चार बराबर तीन के ऊपर घात दो गुणा चार बराबर तीन के ऊपर घात आठ। प्रयास कीजिए। सरल करके उत्तर को घातांकीय रूप में व्यक्त कीजिए। एक, छह के ऊपर घात दो के ऊपर घात चार, दो दो के ऊपर घात दो के ऊपर घात सौ, तीन, सात के ऊपर घात पचास के ऊपर घात दो, चार, पाँच के ऊपर घात तीन के ऊपर घात सात। पृष्ठ दो सौ बहत्तर। सात के ऊपर घात दो के ऊपर घात दस बराबर सात के ऊपर घात दो गुणा दस बराबर सात के ऊपर घात बीस। ए के ऊपर घात दो के ऊपर घात तीन बराबर ए के ऊपर घात दो गुणा तीन बराबर ए के ऊपर घात छह। ए के ऊपर घात एम के ऊपर घात तीन बराबर ए के ऊपर घात एम गुणा तीन बराबर ए के ऊपर घात तीन एम। उपरोक्त से हम व्यापक रूप से कह सकते हैं कि किसी शून्येतर पूर्णांक ए के लिए ए के ऊपर घात एम के ऊपर घात एन बराबर ए के ऊपर घात एम एन होता है, जहां एम और एन पूर्ण संख्याएं हैं। उदाहरण सात। क्या आप बता सकते हैं कि पांच के ऊपर घात दो गुणा तीन और पांच के ऊपर घात दो के ऊपर घात तीन में से कौन बड़ा है?
हल। पाँच के ऊपर घात दो गुणा तीन का अर्थ है कि पाँच के ऊपर घात दो को तीन से गुणा किया गया है, अर्थात यह पाँच गुणा पाँच गुणा तीन बराबर पिछहत्तर है। परंतु पाँच के ऊपर घात दो के ऊपर घात तीन का अर्थ है कि पाँच के ऊपर घात दो का स्वयं से तीन बार गुणा किया गया है, अर्थात यह पाँच के ऊपर घात दो गुणा पाँच के ऊपर घात दो गुणा पाँच के ऊपर घात दो बराबर पाँच के ऊपर घात छः बराबर पंद्रह हजार छः सौ पच्चीस है। अतः पाँच के ऊपर घात दो के ऊपर घात तीन पाँच के ऊपर घात दो गुणा तीन से बड़ा है। तेरह दशमलव तीन दशमलव चार समान घातांकों वाली घातों का गुणन। क्या आप दो के ऊपर घात तीन गुणा तीन के ऊपर घात तीन को सरल कर सकते हैं? ध्यान दीजिए कि यहाँ दोनों पदों दो के ऊपर घात तीन और तीन के ऊपर घात तीन के आधार भिन्न भिन्न हैं, परंतु इनके घातांक समान हैं। अब दो के ऊपर घात तीन गुणा तीन के ऊपर घात तीन बराबर दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन बराबर दो गुणा तीन गुणा दो गुणा तीन गुणा दो गुणा तीन बराबर छः गुणा छः गुणा छः बराबर छः के ऊपर घात तीन। देखिए, छः आधारों दो और तीन का गुणनफल है। देखिए, चार के ऊपर घात चार गुणा तीन के ऊपर घात चार बराबर चार गुणा चार गुणा चार गुणा चार गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन बराबर चार गुणा तीन गुणा चार गुणा तीन गुणा चार गुणा तीन गुणा चार गुणा तीन बराबर बारह गुणा बारह गुणा बारह गुणा बारह बराबर बारह के ऊपर घात चार। साथ ही देखिए, तीन के ऊपर घात दो गुणा ए के ऊपर घात दो बराबर तीन गुणा तीन गुणा ए गुणा ए बराबर तीन गुणा ए गुणा तीन गुणा ए बराबर तीन गुणा ए के ऊपर घात दो बराबर तीन ए के ऊपर घात दो। ध्यान दीजिए, तीन गुणा एक बराबर तीन ए।
इसी प्रकार a के ऊपर घात चार गुणा b के ऊपर घात चार बराबर a गुणा a गुणा a गुणा a गुणा b गुणा b गुणा b गुणा b बराबर a गुणा b गुणा a गुणा b गुणा a गुणा b गुणा a गुणा b बराबर a गुणा b के ऊपर घात चार बराबर ए बी के ऊपर घात चार। ध्यान दीजिए कि a गुणा b बराबर ए बी है। पृष्ठ दो सौ तिहत्तर। व्यापक रूप में किसी भी शून्येतर पूर्णांक के लिए a के ऊपर घात m गुणा b के ऊपर घात m बराबर ए बी के ऊपर घात m होता है, जहां m एक पूर्ण संख्या है। उदाहरण आठ। निम्नलिखित पदों को घातांकीय रूप में व्यक्त कीजिए। एक, दो गुणा तीन के ऊपर घात पाँच, दो दो ए के ऊपर घात चार, तीन, माइनस चार एम के ऊपर घात तीन। हल, एक, दो गुणा तीन के ऊपर घात पाँच बराबर दो गुणा तीन गुणा दो गुणा तीन गुणा दो गुणा तीन गुणा दो गुणा तीन गुणा दो गुणा तीन बराबर दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन बराबर दो के ऊपर घात पाँच गुणा तीन के ऊपर घात पाँच। दो दो ए के ऊपर घात चार बराबर दो ए गुणा दो ए गुणा दो ए गुणा दो ए बराबर दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा ए गुणा ए गुणा ए गुणा ए बराबर दो के ऊपर घात चार गुणा ए के ऊपर घात चार। तीन माइनस चार एम के ऊपर घात तीन बराबर माइनस चार गुणा एम के ऊपर घात तीन बराबर माइनस चार गुणा एम गुणा माइनस चार गुणा एम गुणा माइनस चार गुणा एम बराबर माइनस चार गुणा माइनस चार गुणा माइनस चार गुणा एम गुणा एम गुणा एम बराबर माइनस चार के ऊपर घात तीन गुणा एम के ऊपर घात तीन।
प्रयास कीजिए। A के ऊपर घात m गुणा b के ऊपर घात m बराबर ए बी के ऊपर घात m का प्रयोग करके अन्य रूप में बदलिए। एक, चार के ऊपर घात तीन गुणा दो के ऊपर घात तीन, दो दो के ऊपर घात पाँच गुणा बी के ऊपर घात पाँच, तीन, ए के ऊपर घात दो गुणा टी के ऊपर घात दो, चार, पाँच के ऊपर घात छः गुणा माइनस दो के ऊपर घात छः, पाँच, माइनस दो के ऊपर घात चार गुणा माइनस तीन के ऊपर घात चार। अभी आप सुन रहे थे कक्षा सात की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक।